हिए मैंनपूरी के करहल सीट इस बार सबसे ज्यादा चरचाओं में है यहां से भारतिए जिनता पार्टी ने दूसरी बार यंदब चेहरे पर दाव किला है सेट पर सबसे ज़्यादा जो चरचा में पिछली बार रहे थे सर आप रहे थे पर आपकी बयानों की बज़ए से उछी और ज्यादा चरचा में अकलिस आदब का अपने चुनाव मैदान में उतारने को मजबूर कर दिया था क्या लगता है इस बार या अदब गड़ में ही आपस में तका हूँ लेकिन अभी मेरे वाले चुनाओं में सोब्रंट सिंग की जगे अख्रेशादों रड़े थे और जो उसमें अभी उनको दियानी है परवार को दिया है उसमें आपने जब नामांकन किया था तो आपने प्रुष्टेनी किया था कि जो लोग अपनी सीट को परमपरागत या पुस्तेनी समझते हों लोग कंतर का उन् सब्सक्राइब नहीं है लेकिन अब तो जंता तह करती है तो चुनाओं से पहले जो लीड बता देते हैं वो लोग हैं जो बूत कैप्शल में विश्वास करते हैं बाकी जंता ने अभी अभी पंजाब में के उस समय के वर्तमान मुख्वंती को दो सीटों से राया और सुर किसे आदमने कह दिया है किये उप चुना यूपी लोगा ilقro को 27 की बुर्णाओं कि दिखे वह ऐसा करें ना किह finest को बनियाद मानें कि यहार को बनियाद आपनी मानें जो खेर का रेल टाएगा वोई सरकार्टर बनाएगा हमेशा ये तो एक नंगा सच है जात और गोतर पे लोग आ रहे हैं लेकिन मैं आज भी कहना चाहूँगा कि यद इस देश में जातवाद ना होता उसमें हम जैसे लोग सफर करते हैं न जिनके पांच लाग बोट नहीं होते हैं एक लोग सबाबे ये लोग तो चले जाते हैं अपनी सिफ सीटों पर यद इस देश में जातवाद ना होता और गोतर वाद ना होता और अपनी अपनी जात के नेताओं के खूटे से बंदे हुए लोग ना होते और मुदी जी के लाभारती लाभारती केवल अपने परवार के साथ बोट डाल दे हैं तो उत्तर पुदेश की सभी सीटे हम जीटे हैं आप खूब चुचाओं मैं जब आपने वह से चुनाव लड़ा आपने जमीनी हकिकत वहां की बहुत जानी है क्या लगती है कि उसमय भी थे क्या लगता है कि करहल का जो सियासी जो रुख है भाजपा का इस बार प्रियोग रहा है कि जब एक बार यादो दंदार आद्मी को लगा गया था तो उस बार रिजल्ट आया और आपको त्रानवे में एक बात और पता होनी चाहिए कि सपा बसपा का गडबंदन था इसके बावजूद भरती इंतापर्टी जीती थी तो सोबरन सिंग यादो वहीं के रहने वाले थे उनका प्रभाव था तो जो हमारे अबके केंडियेट हैं प्रमरा यादो के तो वह भी उहां जमीन से जुले गए हैं तो निश्चे तोर स जो बूत कैप्चर नहीं होगा आई परसंटेज नहीं होगी अपना अपना बूड अगर डालेंगे और तो भरती इंतापर्टी चुनाओं की तो इस वार से लोकसा चुनाओं में यूपी ने कुछ निरास किया था तो इस वार क्या लगता है कि यह चुनाओं पर असर डाल जीत के हैं क्योंकि धाई साल पहले इस दौरान गंगा जमना में बहुत पानी बहेगा बहुत से दौर आएंगे बहुत से विकास होंगे बहुत से राजनितिक प्रस्तितियां होंगी बहुत से गड़ बंदन होंगे तो हम इसको आगामी विदान सभा के चुनाओं का सेमी मैं अपने विचार हैं कि मैं नहीं मानता हूं करेल सीट चर्चाओं में हैं अब देखने वाली बात होगी कि जो जीत का शेहरा है वो इस बार किस किसर सस्ता है मैं हरीकान सर्मा न्यूजिटी नागरा